नमस्कार, मैं RenuMishra अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। आज की इस वीडियो में मैं छोटा सा Purse या बैग बना रही हूँ। इसमें देखिए सामने की तरफ एक पॉकेट है और एक पॉकेट बैग में अंदर की तरफ है और बैग अंदर भी देखिए पूरी फिनिशिंग के साथ बना हुआ है। इसमें आप मोबाइल, पैसे, कार्ड्स वगैरह सब अलग-अलग करके रख सकते हैं। बैग, सूट या फिर ब्लाउज़ वगैरह बनाने के बाद हमारे पास छोटा-मोटा कपड़ा बच जाता है, तो उन्हीं छोटे से कपड़े के टुकड़े का यूज़ करके मैं ये बैग बना रही हूँ। तो इस बैग को बनाने के लिए सबसे पहले हमें क्विल्टिंग करनी होती है। तो क्विल्टिंग के लिए हमें चाहिए होता है अस्तर। अस्तर के लिए कोई भी नया पुराना कपड़ा ले सकते हैं। बीच में मैं ये फोम रख रही हूँ जो कि जो साड़ी वगैरह आता है तो उसके अंदर आता है, कपड़े के अंदर आता है, वही वाला फोम है और ऊपर ही मेन फैब्रिक। अब तीनों को मिला के ना पहले इस तरह से चारों साइड सी लेंगे। अब उसके बाद साइड से जितना एक्स्ट्रा अस्तर और फोम है ना सबको काट के बराबर कर लेंगे। अब उसके बाद बीच में हम क्विल्टिंग कर लेंगे। तो इस तरह से क्विल्टिंग हो चुकी है। तो अब क्विल्टिंग करने के बाद अब इसका एक बार नाप देख लेते हैं। तो इसकी जो लंबाई है ना वो है 11 इंच और चौड़ाई 7 इंच, 11 बाई 7 का ये एक पीस है। अब क्या करना है, इसको बीच से फोल्ड करना है। बीच से इस तरह से फोल्ड कर लेंगे बराबर एकदम करते हुए। उसके बाद जहाँ से इसे फोल्ड किया है वहाँ पर देखिए सेंटर में इस तरह से निशान लगा लेंगे। अब निशान लगाने के बाद ऊपर हल्का सा इस तरह से राउंड शेप देना है हमें। अब राउंड शेप देने के बाद इसको कट कर लेंगे। तो अब इसको कट करने के बाद जहाँ पर ये सेंटर में निशान लगा है वहाँ से देखिए इसको कट करके दो बराबर भाग में काट लेंगे। ठीक है, तो अब ये दो पीस हो गया है। अब क्या करेंगे, एक पीस कोई सा भी लेंगे इसमें से और पॉकेट बनाने के लिए ऊपर से एक इंच पे निशान लगा लेंगे। तो ये एक इंच पे निशान मैंने लगा लिया है। अब इसको कट करना है। कट करने के बाद यहाँ पर हमें लगाना है सात इंच लंबा जिप। तो कपड़े के ऊपर देखिए पॉकेट के ऊपर जिप को ऐसे उल्टा रखना है और सिल लेना है। उसके बाद जो जिप है ना उसको ऐसे ऊपर करेंगे और यहाँ पर एक बार टॉप स्टिच करेंगे। अब जो कपड़े का दूसरा भाग हमने कट किया है ना उसको जिप के दूसरे साइड में मिलाकर सिलना है। अब इसको भी ऊपर की तरफ करके और यहाँ पर भी एक बार सिलाई कर लेंगे।
अब ये जिप लग गया है। अब इसी के बराबर का प्लेन कपड़ा हमें लेना है और फिर इसको दोनों को इस तरह से मिलाते हुए और चारों साइड से सिल लेना है। अब जितना साइड से एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको कट कर लेंगे। अब ये सामने वाला पॉकेट बनकर रेडी हो गया है। अब इसे साइड में रखते हैं। इसके बाद दूसरा वाला जो पीस है उसको लेते हैं। उसमें हमें अंदर की तरफ पॉकेट लगाना है। तो उसके लिए देखिए प्लेन कपड़ा लिया है बराबर मैंने इसी के, और इसमें लगाना है सात इंच लंबा जिप। तो उसके लिए ऊपर से ना इसमें डेढ़ इंच पे निशान लगा लेना है और फिर कट कर लेना है। जैसे कि हमने सामने वाले पॉकेट में जिप को लगाया था वैसे ही इसमें भी जिप को लगा लेना है। तो यहाँ पर देखिए कपड़े के ऊपर जिप को इस तरह से उल्टा रखा है और फिर सिल लिया है। सामने वाले पॉकेट में जैसे हमने जिप को लगाया था वैसे ही इसमें भी लगा लिया है। अब इसके बाद क्या करना है, इसे हमें बैग में लगाना है। तो ऐसे दोनों को मिलाएंगे बराबर और चारों साइड से सिल लेंगे। अंदर की तरफ इसको लगा के सिल लेना है। अब साइड से जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको काट के बराबर कर लेंगे। तो इस तरह से ये अंदर वाला जो पॉकेट है वो भी तैयार हो गया है। अब पॉकेट बनाने के बाद हमें इसमें बेल्ट को लगाना है। तो यहाँ पर मैं रेडीमेड बेल्ट यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो सेम इसी कपड़े का भी बेल्ट बनाकर लगा सकते हैं। तो बेल्ट की जो लंबाई है ना वो है चौदह इंच और जो चौड़ाई है ना वो है डेढ़ inch. Fourteen by one point five inch belt का मेज़रमेंट है। अब साइड से ना दो इंच पे निशान लगा लेना है। दोनों साइड से ऐसे देखिए जहाँ पर ये जिप लगा है वहाँ से दो इंच पे ऊपर की तरफ निशान लगा लिया है मैंने। अब जो दूसरा वाला पीस है उसमें भी इसी के बराबर साइड से दोनों साइड से दो इंच पे निशान लगा लें। अब देख लीजिए एक बार बराबर दोनों को करके, फिर उसके बाद अब इसमें हमें बेल्ट को लगा लेना है। तो बेल्ट को देखिए ऐसे रखना है और फिर सिल लेना है। तो इस तरह से ये दोनों बेल्ट लग चुका है। अब ऊपर का कवर हमें बनाना है, तो उसके लिए ये एक पीस मैंने लिया है, क्विल्टेड पीस है, अस्तर फोम इसमें भी लगा हुआ है। अब इसकी जो लंबाई है वो देख लेते हैं। तो लंबाई है इसकी साढ़े दस इंच और इसकी जो चौड़ाई है वो है ढाई इंच। टेन पॉइंट फाइव इंच लंबाई है और टू पॉइंट फाइव इंच इसकी चौड़ाई है। अब यहाँ पर देखिए बीच से फोल्ड करके सेंटर में दोनों तरफ निशान लगा लें। अब उसके बाद क्या करना है, इसको बीच से फोल्ड करना है और दो बराबर भाग में इसको हमें कट करना है। अब कट करने के बाद यहाँ पर लगाना है हमें जिप को। तो वैसे जैसे कि पॉकेट में हमने जिप को लगाया था वैसे इसमें भी लगा लेना है।
तो अब ये जिप लग चुका है, अब इसे हमें बैग में लगाना है। तो अब जो बैग है ना उसको भी बीच से फोल्ड करके और सेंटर में निशान लगा लेंगे। अब जो हमने ये ऊपर वाले कवर में बीच में निशान लगाया उसको और जो बैग में निशान लगाया ना दोनों को मिलाते हुए पहले एक साइड सिलेंगे। तो यहाँ पर देखिए बीच से सिलना शुरू कर रही हूँ ताकि दोनों तरफ बराबर आए। तो यहाँ पर इस तरह से थोड़ा सा हल्का सा लगभग हाफ इंच छोड़ देना है नीचे की तरफ। अब इसी तरह से दूसरा जो साइड है उसको भी सिल लेना है। तो यहाँ पर भी देखिए नीचे की तरफ थोड़ा सा लगभग हाफ इंच छोड़ लेना है। तो अब ये एक साइड का सिल गया है। अब दूसरा वाला जो पीस लेना है उसको भी क्या करेंगे ना, सेंटर में उसमें निशान लगा लेंगे और फिर दोनों निशान को ऐसे मिलाते हुए और सिल लेंगे। चाहे तो आप बीच से सिलना शुरू करें, चाहे तो एक किनारे से इस तरह से बराबर करते हुए सिलना शुरू करें। जैसे भी आपको इजी लगता है आप उसी तरह से इसको सिल लें। अब बाकी का मेज़रमेंट ले लेते हैं। तो ये आ रहा है थर्टीन इंच। तो हमें लेना है थर्टीन इंच लंबा इस तरह का एक पीस क्विल्टेड पीस है, अस्तर फोम लगा हुआ है, लेकिन इसकी लंबाई एक इंच एक्स्ट्रा है तो बाद में इसको मैं कट कर लूँगी। और चौड़ाई है इसकी ढाई इंच यानी कि टू पॉइंट फाइव इंच। अब क्या करना है ना, यहाँ पर देखिए दोनों को इस तरह से मिला के सिल लेना है पहले। अब इसको सिलने के बाद इसको इस तरह से देखिए घुमाते हुए और एक साइड पूरा दूसरे कोने तक सिल लेना है। तो ये एक साइड सिल गया है। अब क्या करना है, दूसरी तरफ भी इसी तरह से हमें बराबर करते हुए सिल लेना है। अब इसके सिलने के बाद ना पूरा कंप्लीट करने के बाद दूसरा जो किनारा है इसको हमें सिलना है और जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको कट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर जो थोड़ा बहुत छूटा हुआ है उसको सिल के कंप्लीट कर लेना है, ठीक है। तो इस तरह से आपको इसको सिल के पूरा कंप्लीट कर लेना है। पूरा सिलने के बाद अब यहाँ पर हमें पाइपिंग करना है। तो पाइपिंग के लिए लगभग डेढ़ इंच चौड़ा कपड़ा लेना है और पूरा इसको देखिए इस तरह से जहाँ पर सिलाई है एक साइड रखते हुए पूरा इसको पहले सिलेंगे।
अब इसको दूसरी तरफ पलट कर और डबल फोल्ड करके इसको सिल लेना है। तो ये एक साइड पाइपिंग जैसे हुआ है वैसे दोनों साइड पाइपिंग कर लेना है। तो ये देखिए इस तरह से पाइपिंग हो गया है, बैग एकदम कंप्लीट है। अब फटाफट से इस बैग को सीधा करके देख लेते हैं। तो देखिए जो भी आपके पास वेस्ट कपड़ा हो, बेकार कपड़ा हो, उससे इस तरह का बैग बना सकते हैं। बहुत ही काम का होता है इस तरह का जो बैग है। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये बैग और ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक कमेंट शेयर करें, ताकि मैं आप लोगों के साथ और अच्छी अच्छी नई नई वीडियो शेयर कर सकूँ। मेरा ये वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.